Hello friends, welcome to geetakinnu.com. Geetakinnu.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे इंस्टेंट पिज़्ज़ा, जिसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बनाने में, बिल्कुल हाथों हाथ बन जाता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे हम बनाएंगे बिना ओवन के। इसे हम बनाने वाले हैं पैन में। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही यमी pizza बनता है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है ताकि मेरी आने वाली लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ये लिया है एक कप मैदा, वन थर्ड कप दही, एक इनो का पाउच, एक चुटकी बेकिंग सोडा जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, वन फोर्थ टीस्पून नमक। अब हम डो तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने ये बाउल लिया है, इसके अंदर हम मैदा ऐड कर देंगे, नमक ऐड कर देंगे, दही ऐड करेंगे। दही के ऊपर हम ये सोडा ऐड कर देंगे। दही के ऊपर ही हम ये इनो ऐड करेंगे ताकि इन तीनों का आपस में रिएक्शन हो और हमारा मैदा जल्दी से फूल जाए। तो हमें इस मैदा को रेस्ट करने के लिए रखने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल इंस्टेंटली फूल जाता है। तो हम एक डो तैयार कर लेंगे, मीडियम सॉफ्ट डो। तो पहले इसे मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले इसे, और फिर हल्का हल्का सा पानी ऐड करेंगे और मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी ऐड ना करें, नहीं तो बहुत सॉफ्ट हो जाएगा डो। हमें मीडियम सॉफ्ट डो चाहिए। ये देखिए हमारा मीडियम सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। अब हम बेस तैयार करेंगे। अब हम बेस तैयार कर लेते हैं। मैं इस डो को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। इसे अच्छे से रोल कर लेंगे, इसका बड़ा सा पेड़ा तैयार कर लेंगे। अब हम थोड़ा सा मैदा सूखा लेंगे और उसके ऊपर इसे बेल लेंगे। हमें इसे रोटी जैसे साइज़ का बनाना है। हम इसे पतला बेलेंगे क्योंकि ये पकने के बाद खुद ही मोटा हो जाएगा, तो हम इसे अच्छा सा बड़े साइज़ का बेल लेंगे। रोटी से हल्का सा मोटा रखेंगे इसे, बहुत ज़्यादा पतला भी ना रखें, बहुत ज़्यादा मोटा भी ना रखें।
ये देखिए, मैंने इसे बेल लिया है, आपको दिखा देती हूँ, मैंने इसे इतना मोटा रखा है। अब हम एक फोक लेंगे, उससे इसमें छेद कर देंगे ताकि ये बेक करते टाइम फूले ना। अब हम एक पैन तैयार कर लेंगे। ये मैंने पैन को ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था लो फ्लेम पे। इसमें हम हल्का सा बटर लगाएंगे और ये बेस डाल देंगे इसमें। इसे हम कवर कर देंगे और गैस को लो फ्लेम पे ही रहने देंगे। दो से तीन मिनट तक इसे पकने देंगे जब तक कि इस पर हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट्स ना आ जाएं। ये देखिए, आप देख सकते हैं बेस हमारा कितना मोटा हो गया है फूल के। हम इसे पलट देंगे तो चेक कर लेते हैं नीचे से। ये देखिए कितना अच्छी ब्राउनिंग हो गई है नीचे से। अब हम फिर से बटर लगाएंगे और इसे पलट कर सेकेंगे। ये देखिए, मैंने इसे पलट दिया है। अब ऊपर से हम इसमें टॉपिंग लगाएंगे। तो ये मैंने घर में बनी pizza sauce ली है, जिसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये हम सबसे पहले इस पे pizza sauce लगा लेंगे। अब इस पे आप मनपसंद टॉपिंग लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे शिमला मिर्च लगा रही हूँ। बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस ना काटें क्योंकि जल्दी गलते नहीं हैं, तो इसलिए आप छोटे-छोटे पीसेस काटें। ये मैंने शिमला मिर्च लगा ली है। अब इस पे हम ये प्याज लगाएंगे जिसे मैंने बारीक काट लिया है, बहुत मोटा-मोटा नहीं काटें। इसमें मैं एलेपिनोज़ लगा रही हूँ, आप चाहे तो ऑलिव्स लगा सकते हैं, स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं, अपनी मनपसंद टॉपिंग लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये एलेपिनोज़ डाले हैं। थोड़ा सा बटर रख दूंगी मैं इस पर। ये इटालियन सीजनिंग है, हम इटालियन सीजनिंग डाल देंगे। आप ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, बेसिल अलग से भी डाल सकते हैं, ये मिक्स्ड है। ऊपर से काफ़ी सारी मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। आप जितनी चीज़ डालना चाहते हैं उतनी डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने काफ़ी अच्छी अमाउंट में डाल दी है। और गैस को मैंने बिल्कुल लो पे रखा हुआ है। अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे ही हम इसे पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे जब तक कि हमारी चीज़ मेल्ट ना हो जाए। ये देख सकते हैं आप, हमारी चीज़ मेल्ट हो गई है। और साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपका बेस बहुत ज़्यादा सिक ना जाए, बहुत आपको नीचे से चेक करते रहना है। ये देखिए हमारी चीज़ मेल्ट हो चुकी है। मैं इससे ज़्यादा इसे बेक नहीं करूँगी, प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा pizza तैयार हुआ है। इसमें हमने बाहर से कुछ भी नहीं लिया है, सारी चीज़ें हमने घर में ही डाली हैं। बेस भी हमने घर में बनाया है, सॉस भी हमारी घर की है। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया pizza बनता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम टाइम में बन जाता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ।